गाइस आज की video काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली, क्योंकि आज की इस video के अंदर आपको बताऊंगा कि आप Data Cable से मोबाइल का video Led tv में कैसे प्ले कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा जो रिक्वेस्ट है, इस टॉपिक पर मैंने ऑलरेडी बहुत सारे video बनाए, लगभग 12 से 13 video बनाए, लेकिन उन वीडियोस पर एक ही comment रहता है कि ये सक्सेसफुली वर्क नहीं करता, मतलब काम नहीं करता है। तो इसीलिए ये video जो है मुझे दोबारा से, मतलब कि दोबारा से नहीं, करीब 10-15 बार बनाना पड़ रहा है, ओके। लेकिन कुछ नए नए सेटिंग्स को लेकर मैं video बना रहा हूँ जो कि आप लोगों को नहीं पता है। तो Data Cable से मोबाइल का video कैसे चलाएंगे Led tv में, पूरी डिटेल के साथ मैं बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपको मुझसे पर्सनली बात करना है, कॉल करके कुछ पूछना है, तो इस चैनल के अबाउट में मेरा जो नंबर है तो वहाँ से जाके मुझसे कॉल कर सकते हैं, और वो मेरा व्हाट्सअप नंबर है और मेरा ईमेल आईडी भी है चैनल के अबाउट में, तो वहाँ पे जाके मुझसे पूछ सकते हैं। तो अब video को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए चलते हैं हम Led tv की डिस्प्ले पर। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे Led tv रखी हुई है। तो हम क्या करेंगे भैया, सबसे पहले Led tv को ऑन कर लेंगे। तो आपको भैया Led tv को ऑन कर लेना है। जिस भी कंपनी की टीवी होगी उसका लोगो वगैरह आएगा, मतलब डिस्प्ले पर फोटो आएगी। उसके बाद नो सिग्नल आ जाएगा, क्योंकि हमने यहाँ पे डिश एंटीना जो है वो डिस्कनेक्ट कर दिया, मतलब जो डिश एंटीना लगा रहता है वो हटा दिया है, तो नो सिग्नल तो आ जाएगा। उसे भी हम सुधारेंगे, मीडिया का ऑप्शन लाएंगे। उससे पहले हम क्या करेंगे, Data Cable ले लेंगे। तो यहाँ पे भैया हमारे पास ये Data Cable है, जिससे आप अपना एंड्रॉयड मोबाइल चार्ज करते हैं, टच वाला मोबाइल चार्ज करते हैं, चार्जर से निकाल लेना है। तो इसका एक सिरा जो है अपनी टीवी की बैक साइड में लगाना है और, और दूसरा सिरा मोबाइल में लगाना रहता है। तो बैक साइड में कैसे लगाएंगे, टीवी को ऐसे डाउन कर लेना है आगे की ओर से, और डाउन कर लेने के बाद यहाँ पे आपको यूएसबी इन करके ऑप्शन मिल जाएगा। मैं पास से यहाँ पे दिखा देता हूँ, यूएसबी इन करके है। फ़िलहाल तो यहाँ पे पेन ड्राइव भी लगा सकते हैं, लेकिन हम Data Cable लगा के मोबाइल का video चला के दिखाएंगे। तो यहाँ पे मैंने जो है पेन ड्राइव को, सॉरी, यहाँ पे मैंने Data Cable को लगा दिया है। अब भैया Data Cable तो लगा दिया, टीवी को फिर से सीधा कर लेते हैं। उसके बाद में मैं आपको दिखाता हूँ क्या करना है। तो यहाँ पे, यहाँ पे मैंने Data Cable पीछे लगा दिया और उसका जो फ्रंट का सिरा है वो आपको अपने मोबाइल में लगा देना। उससे पहले हमें टीवी में मीडिया का ऑप्शन लाना है, तो ये वाली बटन को दबाना है। ये जो बटन दिख रही है ना, तो ये वाली बटन को दबाना है जहाँ पे आपका टीवी का सिग्नल पकड़ता है, मतलब जो ऑप्शन होता है यहाँ पे आपको इस प्रकार से ऑप्शन आएंगे। तो यहाँ पे सबसे लास्ट में मीडिया का ऑप्शन मिल जाएगा। तो मीडिया के ऑप्शन पे लाएंगे हम, इस ऑप्शन को मीडिया पे ला के क्लिक कर देंगे। तो भैया जैसे मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो वैसे ही मीडिया का ऑप्शन खुल जाएगा। यहाँ पे नो इक्विपमेंट लिख के आ चुका है, क्योंकि अभी यहाँ पे हमने मोबाइल कनेक्टेड नहीं किया है Data Cable में, ओके। तो हम क्या करेंगे, अपना मोबाइल ले लेंगे। ये देखिए हमारे पास मोबाइल रखा हुआ है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस Data Cable को अपने मोबाइल में अटैच कर देंगे, ओके।
तो यहाँ पे कहाँ पे लगेगा, हाँ भैया यहाँ पे मैंने अटैच कर दिया। तो आपके मोबाइल में तीन चार ऑप्शन आएंगे, आपको ध्यान से समझना है। यहीं पर मिस्टेक कर देते हैं आप लोग, जिसकी वजह से कनेक्ट नहीं हो पाता है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा स्क्रीन रिकॉर्डिंग से दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ में आए इन ऑप्शन का मतलब क्या है। तो यहाँ पे तीन चार ऑप्शन आएंगे, जैसा कि आपको पहले में मिल जाता है चार्जर ओनली। मैं यहाँ पे फ़ोटो लगा देता हूँ, स्क्रीनशॉट। यहाँ पे ये देखिए, सबसे पहले चार्ज ओनली लिख के आ रहा है, सेकंड है ट्रांसफ़र फाइल का, और चौथा है ट्रांसफ़र फ़ोटोज़ का, और सॉरी तीसरा है ट्रांसफ़र फ़ोटोज़ का, और चौथा है कैंसिल का। तो हमें video देखना है तो हम क्या करेंगे, सेकंड वाले ऑप्शन यानी कि ट्रांसफ़र फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप ट्रांसफ़र फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, लेकिन अभी भी हमारे टीवी में नो इक्विपमेंट लिख के आ चुका है। तो अब क्या आपको करना है, अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है। <clears throat> यहाँ पे चार ट्रांसफ़र फाइल पे क्लिक करके आपको क्या करना है, मोबाइल की सेटिंग में जाना है। यो ये जो नो इक्विपमेंट लिख के आ रहा है ना टीवी की, की डिस्प्ले पर, यहाँ पे यूएसबी 2.0 लिख के आ जाएगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे भैया मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेंगे, और सेटिंग को ओपन कर लेने के बाद यहाँ पे मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग से आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझा पाऊँ। यहाँ पे ये देखिए, हमने मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर दी है। उसके बाद में यहाँ पे मोबाइल की सेटिंग में आ जाना है, और यहाँ पे आपको एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। तो भैया एडिशनल सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। तो जैसे आप एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करेंगे, सबसे लास्ट में यहाँ पे देखेंगे आपको ये ओटीजी कनेक्शन लिखा हुआ रहेगा, ये आपका ऑफ रहेगा। तो यहाँ पे इसे ऑन कर दीजिएगा। तो जैसे आप इसे ऑन कर देंगे तो अब आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। टीवी की डिस्प्ले पर मैं लेके चलता हूँ आपको। तो यहाँ पे जैसे ही मैंने ओटीजी कनेक्शन वाले ऑप्शन को ऑन किया, आपको थोड़ा सा वेट करना है, फिर से Data Cable डिस्कनेक्ट करके कनेक्ट करना है, फिर से ट्रांसफ़र फाइल का ऑप्शन पूछा जाएगा आपके मोबाइल में, फिर से सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा और उसके बाद थोड़ा सा वेट करना है, लगभग एक से दो मिनट वेट करना है, तभी ये आपस में कनेक्टेड हो पाएगा। क्योंकि यार Data Cable से जो डेटा है ना वो हमारे टीवी में शो होगा, तो इसमें तो टाइम लगता है भाई, कंप्यूटर तो है नहीं इतनी जल्दी से एक्सेस हो जाए। तो यहाँ पे नो एप्यूलिमेंट लिख के आ चुका है। तो यहाँ पे ये देखिए यूएसबी 2.0 लिख के आ चुका है। करीब दो मिनट मैंने वेट किया था, तो आपको भी वेट करना है। ये देखिए हमारा मोबाइल जो कनेक्टेड है उसका जो डेटा यहाँ पे यूएसबी 2.0 लिख के आ चुका है डिस्प्ले पर। अब मैं आपको अपने मोबाइल का कोई भी video प्ले करके दिखा देता हूँ जो कि Data Cable से हमारे टीवी में कनेक्टेड है। <clears throat> उसका video, मोबाइल का video टीवी में आपको चला के दिखा देता हूँ, क्योंकि Data Cable हमारा कनेक्टेड है अभी। तो यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे आपके मोबाइल में जितने भी video होंगे वो वहाँ पे दिखाई देंगे आपकी टीवी पर। तो चलिए मैं किसी भी एक video को प्ले कर देता हूँ, बस कॉपीराइट स्ट्राइक ना आए भाई, इसी का डर रहता है क्योंकि एक कॉपीराइट स्ट्राइक चल रही। तो चलिए थोड़ा सा video मैं प्ले करके दिखा देता हूँ ताकि आपको यकीन हो जाए। ओके।
तो यहाँ पे मैंने एक video को प्ले किया, मैंने यहाँ पे वॉइस को म्यूट कर दिया है। ये देखिए हमारे जो मोबाइल का video है Data Cable से टीवी में चल पा रहा है। <clears throat> ओके, तो यहाँ पे हमारा जो Data Cable है वो कनेक्टेड है सक्सेसफुली। मैंने थोड़ा ही video दिखाया क्योंकि कॉपीराइट का इशू है। मैं यहाँ पे Data Cable अगर डिस्कनेक्ट कर दूंगा तो टीवी पे जो मीडिया का ऑप्शन है वो तो सेलेक्ट रहेगा, लेकिन जो डेटा है वो दिखना बंद हो जाएगा, यानी कि video फुटेज देखना बंद दिखना बंद हो जाएगा। तो चलिए मैं Data Cable हटाता हूँ। <clears throat> ओके, तो मैंने यहाँ पे जो है Data Cable आपके सामने हटा लिया और हटा लेने के बाद अभी देखना, ये देखिए यो नो इक्विपमेंट लिख के आ चुका है, क्योंकि Data Cable को मैंने हटा दिया है तो इसीलिए यहाँ पे नो इक्विपमेंट लिख के आ चुका है। तो इस तरीके से जो है आप अपने मोबाइल का video LED tv में Data Cable की मदद से भैया चला सकते हैं। बिल्कुल इजी तरीके से मैंने बता दिया है। आप चाहें तो इसमें पेन ड्राइव भी लगा सकते हैं। इसके बैक साइड में यूएसबी इन वाला जो ऑप्शन था उसमें पेन ड्राइव भी लगाया जा सकता है। तो भैया video में कंप्लीट जानकारी आपको बता दी गई है। अगर इस video से जुड़ी कोई भी समस्या है, अगर आपका video LED tv में नहीं चल पा रहा है Data Cable से, तो आप मुझसे जो है मैं इस चैनल के अबाउट में जाइए, वहाँ पे मेरा व्हाट्सअप नंबर है, तो व्हाट्सअप नंबर के थ्रू मुझसे कॉल करके पूछ सकते हैं। और बाकी मेरा ईमेल आईडी है, ईमेल आईडी से भी पूछ सकते हैं। बाकी अगर video से कुछ नया सीखने को मिला है तो इस video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा बिज़ी हो जाता हूँ, इसीलिए video नहीं रेगुलर <clears throat> अपलोड कर पाता हूँ, क्योंकि भैया जो है काफ़ी ज़्यादा गांव में काम रहता है तो उसी में बिज़ी हो जाता हूँ। तो हाँ, video में कंप्लीट जानकारी मैंने बता दी है। बाकी हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए thanks for Watching.